आज के वीडियो में हम आपके लिए दो जॉब अपर्चुनिटी लेकर आएं हैं पहला जॉब अपर्चुनिटी है वह है थोट वर्क्स कंपनी के तरफ से और सेगेंड वाली जो है वह टाटा एलेकसाई के तरफ से यह दोनों आपकेंपस ट्राइब हैं तो इस आपकेंपस ड्राइब के बारे में हम बात करने वाले हैं इस हैरिंग के उपर हम डिटल्स में बात करेंगे कि कैसे आपको अप्लाई करना है क्या-क्या इलिब्रेटिक रेकरिया होने वाला है कोण apply कर सकता है कोण apply नहीं कर सकता है apply करते वक्त आपको क्या ध्यान में रखना चाहिए क्या ध्यान में नहीं रखना चाहिए इन सारी चीजे को हम details में समझेंगे आपने अभी तक हमारी YouTube चैनल को subscribe नहीं किया है तो जाकर subscribe करिए और bell icon को दबाईए ताकि कोई भी job notification आपसे miss नहों हो जाए तो चलिए अब हम अपने पहले job opportunity के बारे में बात करते हैं हमारे पास जो पहला job opportunity है वो है thought works company के तरफशे यह developer role के लिए hire कर रहा है B, BTEC, ME, MTEC, MCA और MSE वाले apply कर सकते हैं इसमें जो batch eligible है वो 2020, 2021 और 2022 वाले eligible है selection के बाद जो आपका job location होने वाला है वो bang load होगा experience में इन्होंने फ्रेसर्स मांग रखा है या less than 6 months होना चाहिए selection के बाद जो आपका city C होने वाला है वो 8.1 LPA का होगा last day to apply कुछी mention नहीं किया गया है तो आप apply as soon as possible करिए जितनी जल्द हो सके आप apply कर दीजिए यह आपके लिए best होगा तो चलिए इसके हम job description के बाद में बात करते हैं इनके कुछ job description दिये हैं इसे आप वीडियो पहुच करके पढ़ सकते हैं ठीक है इसमें इन्होंने mention कर रखा है कि less than six month of work experience आपके पास less than six month का work experience होना चाहिए second इन्होंने mention कर रखा है कि good programming scale होना चाहिए और आपको object oriented programming language का कुछ experience होना चाहिए ठीक है आप data structure and algorithms में comfortable होने चाहिए और आपके पास जए program design करने का ability होना चाहिए ठीक है इसके अलावा इन्होंने mention कर रखा है have understanding of operating system, databases and computer science concepts ठीक है सबसे last में इन्होंने mention कर रखा है desire to work in dynamic and interactive team working environment ठीक है तो यह था इसका job details apply करने का link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा तो चलिए अब हम second company के तरफ चलते है second जो company है वह है Tata Alexa यह अभी software engineer all के लिए hire कर रहा है इसमें जो eligibility है वह है B, BTIC, ME, MTIC, MCA और MSC वाले ठीक है यह सिर्फ 2022 batch वाले को hire कर रहा है ठीक है तो यदि आप 2020 या 2020 वाले हैं तो आप apply नहीं कर सकते है selection के बाद जो आपका job location होगा वह across India होने वाला है इंडिया में कहीं भी हो सकते है एक्सपरियंस में जभी इन्होंने 2022 में किया तो quite clear है कि यह pressure scene होगा selection के बाद जो आपका city होने वाला होगा सकत LPA का होगा last day to apply कुछ भी mention नहीं किया गया है तो फिर से वही बाद apply as soon as possible जितनी जल्द हो सके आप apply के लिए तो चलिए अब हम इसके job description के बारे में बात कर लेते हैं सबसे पहले इन्होंने mention कर रखा है year of passing 2022 batch वाले ही सिर्फ apply कर सकते हैं यह इन्होंने mention कर रखा है कौन से batch eligible हैंगे इन्होंने mention कर रखा है कि B, BTEC, ME, MTEC, MS, MCA, MSC वाले apply कर सकते हैं लेकिन आपका gap in education one year से ज्यादा नहीं होना चाहिए third point इन्होंने mention कर रखा है कि आपका 10, 12, BTEC, MTEC, MS, MCA, MSC में 6 CGPA या 60% होना चाहिए ठीक है और third point इन्होंने mention कर रखा है कि आपके पास को भी backlog नहीं होना चाहिए अगर backlog है तो joining के 6th month के अंदर आपको completion certificate प्रोभाइट करना होगा ठीक है next इन्होंने under graduation और post graduation के specialization को mention कर रखा है तो आप इस stage को वीडियो पहुच करके पढ़ लिजे तो ये था आपका Tata LXI कंपनी का job description इस तरह से हमने ThoughtWorks और Tata LXI कंपनी के job description के बारे में बात किया बाकि आपको apply करने का link वीडियो के description में मिल जाएगा आप link पे क्लिक करके apply कर सकते हैं अगर आपको apply करने में को issue हो तो आप comment करके हमसे फूच सकते हैं तो चलिए अब next video जो मिलते हैं तब तक के लिए good bye आपको प्रेक सकते हैं